नमस्कार, आजना वर्चुल ट्रेनिंग, आजना वर्चुल क्लास्रूम ट्रेनिंग सेशन मों आप सवनों हार्दिक स्वागत छे आज यहूं आईटेम चालता, वेल्डठेड अंतर गत, टिक विल्डिंग फिलर रोड विसे आप सवनों माग्देशन पूरुपालीश, तो आपने जोहिए टिक विल्डिंग फिलर रोड, तो आप फिलर रोड छे, ते फियरस अथ्वा, नॉन फियरस दातों ना बनेला एक म उप्योग जोईन्ट अत्वा बेज मीटल उपर जरूरी प्रवाण मों मेटल लिपोजिट करवा माटे थाये छे फिलरोड गोडाकार अत्वा तो लम चोरस आर्चिर मां मड़ी आवे छे तेना मुख्या बेज प्रकार चे एक से फेरस फिलरोड अने नोन फेरस फिलरोड फिलरोड न उप्योग आपड़े आकुरती मां बतावे लिए छे आ टंस्टर इलेक्टरोड छे फिलरोड छे ते अलग-अलग साइज मां मड़ी आवे छे ते मुख्या ते 1.6 mm, 2.4 mm, 3.6 mm अने 4.8 mm जे अलग-अलग साइज मां मड़ी आवे छे माइल स्टेल, एलुमिन्यम, स्टेनलेस स्टेल, वगेर जोई धात्वों माटे तेने अने रूप फिलरोड वापर वाम आवे छे टिक वेल्डिंग करती वखते फिलरोड ने मोल्टर पुन मों हाथ वडे फिट करेनी मजबूत सवंदो मेरा वाम आवे छे फिलरोड वापर वाथी वेल्डिंग क्वलिटी मों सुधारोड थाये छे फिलरोड नी पसंद्गी वेल्डिंग करवानी धात्वों कही छे तेना पर महत्वनों आधार राखे छे फिलरोड नी पसंद्गी करवा माटे स्ट्रेंथ, डक्टिलिती, फिटिंग समता, काट प्रतिरो दगता अने फिनिसिंग जोई बावधनी ध्यानमों लेवाम आवे छे अवे टिक वेल्डिंग, फिलरोड नी पसंद्गी माटे ना माप डंड एक नम्मल मा छे वेल्डिंग करवानी दातुनो बंदार बीजू छे वेल्डिंग करवानी दातुना बहुतिक गुर्ण दर्मो त्रीजू छे जोएंट नी योग्य डिजाइन च्वातो छे बेज मट्रियल नी जाड आई अने पांचमा नम्मल छे तेनी बजार किमत अवे टिक वेल्डिंग फिलर रोड ना गुर्ण दर्मो तेमा क्या काई गुर्ण दर्मो हो जोईए ते आपने जो इश्यू फिलर रोड वेल्डिंग करवानी दातुन मुजबना कमपोजिशन ना हो जोईए जे दातुन वेल्डिंग करवान चे तेनी अनुरूपज फिलर रोड वापर वाजोईए फिलर रोड धूर काट, ग्रीस, ओल, पेंट वगेर दी मुख्त होईए जे इन्हें साब करने तेनी उप्योकर हो जोईए तेमा वदान या सुद्ध्य होवी जोईए नहीं त्वा टॉपिक मुँँ आपने टीक विल्डिंग मुझे फिलर रोड रोप्राय चे तेना विशे माईदी मेरी आपान